आज हम महाजनपद काल एवं द्वितीय नगरीय क्रांति का अध्ययन करेंगे। मैं विक्रम सिंह चारण पुनः आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ। अगर हमारी जानकारी उपयोगी लगती है तो आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मोटिवेशन बना रहे। तो शुरू करते हैं। द्वितीय नगरीय क्रांति। द्वितीय नगरीय क्रांति का क्षेत्र गंगा घाटी के आसपास का इलाका था। प्रथम नगरीय क्रांति जिसे सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है, उसका इलाका सिंधु और उसकी सात नदियाँ थी। अब द्वितीय नगरीय क्रांति हुई, वो गंगा और उसकी सहायक नदियों के किनारे हुई। इसका कालखंड छठी शताब्दी ईसा पूर्व माना जाता है और इसकी जानकारी हमें भगवती सूत्र और अंगुत्तर निकाय नामक दो ग्रंथों से मिलती है। भगवती सूत्र एक जैन ग्रंथ है और अंगुत्तर निकाय एक बौद्ध ग्रंथ है। दोनों ही जो ग्रंथ है इनमें मिलने वाले जनपदों की सूची अलग-अलग है, लेकिन इसमें छह जनपद हैं वो दोनों में कॉमन है जिनके नाम एक जैसे हैं। बहुत बार पूछा जाता है कि कौन-कौन से जनपद ऐसे हैं जिनका दोनों ग्रंथों में नाम एक जैसे हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? मगध, काशी, कौशल, वत्स और अंग। एक छोटी सी ट्रिक के द्वारा हम याद भी कर सकते हैं इसको। अमावस काका, तो कौन दोनों में कॉमन कौन है? अमावस काका। एक अमावस नाम का काका है जो दोनों ग्रंथों में आता है। तो ऐसे हो गए अंग, में ऐसे हो गया मगध, वैसे हो गया वत्स और वैसे ही हो गया वज्जी, का से काशी, का से कौशल। तो ये आपको याद रखने में सहायता करेगा। आगे देखो, उस समय के छह महानगर थे, यानी छह बड़े नगर थे, या फिर उस समय में जो छह समृद्ध नगर थे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से थे? चंपा, राजगृह, काशी, साकेत, श्रावस्ती और बनारस। तो इनको भी हम ट्रिक के द्वारा याद कर सकते हैं कि चंपराज, चंपराज के सांस बसे बनारस में, चंप, चंपा राज राजगृह के, के इंग्लिश वाला याद करना आपको काशी में जैसा लिखा हुआ है, तो के काशी सा पहले सा से साकेत, दूसरे सा से श्रावस्ती और बसे बनारस में यानी बनारस। अब देखते हैं इस काल की क्या विशेषताएं थी। इस काल में लोहे का भरपूर उपयोग किया गया था, जिससे उस समय युद्ध और जो कृषि औजार बनाए गए, और कृषि औजारों का ही परिणाम है कि उस समय कृषि का विकास बहुत ही उच्च पैमाने पर हुआ। एक तो गंगा की जो उपजाऊ मिट्टी है और दूसरे हल्की फाल लोहे की बनी हुई, जिससे कृषि कार्य आसान हो गया और इससे उत्पादन बढ़ा, और जब उत्पादन बढ़ा तो वहाँ लोगों ने स्थायी निवास बनाए, यानी अपने घर बनाए, और उच्च भंडारण के कारण अब व्यापार की आवश्यकता हुई और व्यापार के लिए प्रथम बार उपमहाद्वीप में पैसे चले, जिन्हें क्या कहा जाता है? पंचमार्क सिक्के। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे सबसे पुराने सिक्के कौन से हैं? पंचमार्क सिक्के हैं, जो इसी काल की देन है। और इसी काल के अंदर जो मृदभांड है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। काली चमकीली पुलिस वाले मृदभांड, उत्तरी काली चमकीली पुलिस वाले मृदभांड, वो इसी काल की देन है। इसके अलावा कुछ अन्य विशेषताएं हैं जिनके बारे में देखेंगे कि कबीलाई जीवन से ये स्थायी जीवन की ओर बढ़े थे।
<clears throat> सभा और समिति जो वैदिक काल की निशानी थी, अब वो धीरे धीरे समाप्त होने लगी और इसमें क्षेत्रीय भावना का विकास होना शुरू कर दिया। इसको बसाने वाले लोग आर्य थे जो अपने आप को श्रेष्ठ मानते थे और प्रत्येक जन अपने अपने क्षेत्रवाद से प्रेरित था। तो आगे देखते हैं कौन कौन से उस समय जनपद हुआ करते थे और उनकी राजधानियाँ उनके बारे में पढ़ते हैं। तो तीन जनपद आपको ज़रूर याद रखने चाहिए जिनकी दो दो राजधानियाँ बहुत बार पूछा जा सकता है। तो कौशल कौशल की दो राजधानियाँ हैं, साकेत और श्रावस्ती। उज्जैन उज्जैन की भी दो राज, सॉरी, अवंती अवंती की भी दो राजधानियाँ, उज्जैन और महिष्मती। पांचाल पांचाल की दो राजधानियाँ हैं, कामपिल्य और अहिच्छत्र। इनकी ज़्यादा राजधानियाँ पूछी जाती है। बाकी हम एक एक करके अभी देख लेते हैं। तो पहले ही पहले हम दक्षिण की ओर रुख करते हैं। दक्षिण का जो दक्षिणतम हमारा महाजनपद है वो कौन सा है? अस्मक। इसकी राजधानी है पोतन और यह गोदावरी और कृष्णा नदियों के बीच में बसा हुआ है। तो अस्मक और पोतन है इसकी राजधानी, अस्मक की राजधानी और गोदावरी और कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके बाद में देखते हैं हम काशी। काशी की राजधानी है वाराणसी। यह काशी काशी की राजधानी है वाराणसी। और काशी के ऊपर कौशल राज कंस ने हमला किया था और काशी को कौशल में मिला लिया। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि कंस कहाँ के राजा थे? तो कौशल के राजा थे। अब बात करते हैं हम कौशल की। तो कौशल की राजधानी थी वो थी श्रावस्ती या साकेत, दोनों ही इम्पोर्टेंट है, श्रावस्ती या साकेत। और यहाँ के राजा प्रसन्नजीत थे परवर्ती राजाओं में, जो बुद्ध के समकालीन हुआ करते थे और बुद्ध के मित्र थे और बुद्ध ने यहाँ सर्वाधिक वर्षा काल बिताए। अब बात करते हैं हम अंग की। अंग की राजधानी है चंपा, जिसका जो आर्किटेक्चर डिजाइन तैयार किया था वो महागोविंद ने तैयार किया था। और यहाँ का राजा था ब्रह्मदत्त, जिसे जिसने भद्दिय नामक राजा को पराजित किया और अंत में अंग को किस राज्य में मिलाया गया? मगध में। तो अब बात करते हैं मगध की। मगध उस समय का सबसे शक्तिशाली राजवंश, जो सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। इसकी तीन राजधानियां थी, गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र। गिरिव्रज, राजगृह राजगृह इसकी सर्वाधिक प्राचीन और सबसे सुरक्षित माने जाने वाली राजधानी थी, क्योंकि यह चारों ओर से पांच पहाड़ियों से घिरी हुई थी। और उदयन ने जो बाद में गंगा के किनारे किनारे पाटलिपुत्र नामक नगर बसाया और अपनी राजधानी बनाई थी। उसके बाद में बात करते हैं हम मगध की, सॉरी उसके बाद में बात करते हैं हम वत्स की। वत्स की राजधानी है कौशाम्बी। जो वत्स का राजा था वो पौरवंशी राजा उदयन हुआ करता था, जिसे पिंडोला नामक बौद्ध भिक्षुक ने बौद्ध धर्म से दीक्षित किया था। और उसी समय अवंती के राजा चंड प्रद्योत ने इस पर आक्रमण करके उदयन को हरा के इसको अपने राज्य में मिला लिया था। यानी वत्स का विलय किसमें हुआ था? अवंती में हुआ था।
आगे देखते हैं हम, आगे वाला है वज्जी, बहुत इंपॉर्टेंट है। वज्जी बार बार पूछा जा सकता है। ये गणराज्यों का संघ था, इसमें आठ गणराज्य आते थे। ये प्रश्न कई बार कंपटीशन एग्जामों में पूछा गया है कि वज्जी में कितने राज्य थे, तो आठ गणराज्य थे। और जो वज्जी की राजधानी है वह थी मिथिला या विदेह। अब बात करते हैं वज्जी के बाद में मल की। मल की दो राजधानियाँ हैं, कुशीनगर और पावा। पावा में भगवान जो महावीर है उनका परिनिर्माण हुआ था। और इसके बाद में बात करते हैं अवंती, बहुत इंपॉर्टेंट जनपद है। यहाँ के अवंती की दो राजधानियाँ थी, उज्जैनी और माहिष्मती। और यहाँ का एक प्रसिद्ध राजा हुआ था चंड प्रद्योत, जिसको पांडु रोग हो जाता है और मगध राज बिंदुसार अपना राजवैद्य जीवक को यहाँ इसके इलाज के लिए भेजते हैं। और जो चंड प्रद्योत है उसको महाकाचायन नामक एक बौद्ध संत ने बौद्ध धर्म से दीक्षित किया था, तो ये भी इम्पोर्टेंट जानकारी है। आगे है चेदी। चेदी ये महाभारत काल में जो शिशुनाग हुआ करता था, वो शिशुपाल था, वो चेदी का राजा था। चेदी की राजधानी शक्तिमती है और इस शिशुपाल का बाद में सूरसेन के राजा भगवान कृष्ण ने वध किया था, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, महाभारत कालीन है। आगे देखते हैं कुरु। कुरु और पांचाल ये दो संघ राज्य हुआ करते थे। कुरु व पांचाल संघ राज्य का मतलब इनकी दोनों की यूनिटी हुआ करती थी। कुरु की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ और पांचाल की दो राजधानियां थी अहिच्छत्र और कामपिल्य। तो उत्तरी पांचाल की राजधानी है वो अहिच्छत्र है और दक्षिणी राज पांचाल की राजधानी कामपिल्य है। आगे देखते हैं मत्स्य। यह इम्पोर्टेंट अपने राजस्थान की दृष्टि से है क्योंकि इसकी राजधानी विराटनगर है और राजस्थान का एकमात्र जनपद है, इसलिए ये ज़्यादा पूछा जाता है। विराटनगर में अशोक के अभिलेख भी है जिसमें उसने बुद्ध धर्म संघ की घोषणा की थी, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। आगे सूरसेन। सूरसेन की राजधानी है मथुरा। ये भगवान कृष्ण की जन्मभूमि और कर्म भूमि है, जिसमें यदुवंश का राज्य हुआ करता था। आगे गंधार। गंधार ये सबसे पश्चिमतम है, पूर्वतम तो था अंग और पश्चिमतम है गंधार, जहाँ की राजधानी है तक्षशिला। गंधार के पास जो तक्षशिला के पास एक अन्य शहर हुआ करता था पुष्कलावती, वहाँ का राजा पुष्करीन था जिसने चंड प्रद्योत को हराया और बिंदुसार के यहाँ राजदूत भेजा, तो ये उस समय का बहुत ही शक्तिशाली राजा हुआ करता था। आगे है कंबोज। कंबोज की जो राजधानी है वो हाटक है या फिर राजपुर है। और कौटिल्य ने इन्हें वार्ता शस्त्रोपजीवी यानी वार्ताओं के यानी बातों के युद्ध करने वाले कहा है और ये घोड़ों के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। Thank you.